So hey learners, welcome back. आज का वीडियो एक बिगिनर स्पेशल वीडियो होने वाला है, एज वेल एज अगर आप एक इंटरमीडिएट ट्रेडर हो तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, जिसमें हम Technical Analysis को बिगिनर लेवल से एडवांस लेवल तक सीखेंगे। तो वीडियो में हम इन सब टॉपिक को कवर करेंगे। सो बिना आपका टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। Number one, what is technical analysis? Technical analysis क्या है? बेसिकली Technical Analysis का मतलब होता है प्रीवियस चार्ट को देखकर फ्यूचर को प्रिडिक्ट करना, जिसके लिए हम कुछ प्राइस पैटर्न्स, टूल्स और इंडिकेटर्स का यूज करते हैं। तो Technical Analysis को हम चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। First candlestick, second technical tools, third chart patterns और फोर्थ टेक्निकल इंडिकेटर्स। सो आइए पहले कैंडलस्टिक को समझते हैं। What is candlestick? जब भी हम किसी स्टॉक का चार्ट ओपन करते हैं तो बाय डिफॉल्ट हमें कैंडलस्टिक चार्ट दिखाया जाता है और इसे हम कैंडल बोलते हैं। बेसिकली कैंडलस्टिक प्राइस चार्ट को रीड करने का एक मेथड होता है। ये हमें किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड का open, high, low and close price बताता है और ये हमारे लिए एंट्री ट्रिगर का भी काम करता है। मतलब हम इसके साथ अदर फैक्टर्स को कंबाइन करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सो आइए देखते हैं इसे रीड कैसे करना है। बेसिकली ये दो कलर्स के होते हैं, ग्रीन और रेड। इसे हम कैंडल का बॉडी बोलते हैं, जो हमें उस टाइम पीरियड का ओपनिंग एंड क्लोजिंग प्राइस बताता है। ऊपर वाले लाइन को हम अपर विक बोलते हैं, जो हमें बताता है प्राइस उस टाइम पीरियड में कितना ऊपर तक गया था, और नीचे वाले लाइन को हम लोअर विक बोलते हैं, जो हमें बताता है उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में प्राइस कितना नीचे तक गया था। नाउ अब आपको दिख रहा होगा ये दो कलर के होते हैं, ग्रीन और रेड। तो इसका मतलब क्या है? सिंपली ग्रीन कलर का मतलब उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के दौरान मार्केट में तेजी आई थी, मतलब मार्केट ऊपर गया था, इसलिए ग्रीन कैंडल का ओपनिंग प्राइस नीचे होता है और क्लोजिंग प्राइस ऊपर होता है। मतलब मार्केट जिस प्राइस पर ओपन हुआ था उससे हायर प्राइस पर क्लोज हुआ। और रेड कैंडल का मतलब उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में मार्केट नीचे आया था, मतलब मार्केट जिस प्राइस पर ओपन हुआ था उससे लोअर प्राइस पर क्लोज हुआ। और विक का काम दोनों में सिमिलर है। अपर विक उस टाइम पीरियड का हाईएस्ट प्राइस बताता है, मतलब प्राइस कितना ऊपर तक गया था, और लोअर विक उस टाइम पीरियड का लोएस्ट प्राइस बताता है, मतलब उस टाइम पीरियड में प्राइस कितना नीचे तक गया था। सपोज अगर आपने वन डे का चार्ट लगाया है तो ये आपको एक दिन का प्राइस डेटा बताएगा, उस दिन मार्केट कहाँ ओपन हुआ था, प्राइस कितना ऊपर गया, कितना नीचे आया और फाइनली मार्केट किस प्राइस पॉइंट पर क्लोज हुआ। और वहीं मान लीजिए आपने एक मिनट, पांच मिनट या किसी भी टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया तो ये आपको उस टाइम फ्रेम का डेटा बताएगा। तो अभी हमने जस्ट बेसिक कैंडल को रीड करना सीखा, पर आपने देखा होगा candle different size and shapes के होते हैं, जिसके बेस पर इनका कुछ नाम है। आइए कुछ इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न को देखते हैं। पहला, हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न। ये एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है जो आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार दिखता है। इसका बॉडी छोटा होता है, अपर विक या तो छोटा होता है या ना के बराबर होता है।
पर इसका लोअर विक इसके बॉडी का डबल या उससे ज़्यादा होता है। अगर ये पैटर्न डाउन ट्रेंड के दौरान एरिया ऑफ वैल्यू में बनता है तो ये इंडिकेट करता है अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। नाउ अब ये एरिया ऑफ वैल्यू क्या है, तो एरिया ऑफ वैल्यू को आगे हम इसी वीडियो में कवर करेंगे। अभी हम लाइन बाय लाइन बस चीज़ों को समझते हैं। तो डाउन ट्रेंड के दौरान हैमर इंडिकेट करता है अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है, पर ऐसा क्यों? आइए इसका पीछे का लॉजिक समझते हैं। देखिए, जब ये कैंडल फॉर्म हो रहा होता है तो उस टाइम पीरियड के दौरान मार्केट यहाँ ओपन होता है, फिर सेलर्स मार्केट को इस प्राइस पॉइंट तक नीचे लेकर जाते हैं पर सस्टेन नहीं कर पाते। मतलब सेलर्स मार्केट को नीचे तो ले जाते हैं पर लोअर प्राइस पर क्लोज नहीं कर पाते। फिर बायर्स उस टाइम पीरियड में मार्केट को डोमिनेट करते हुए प्राइस को ऊपर लेकर आते हैं और फाइनली कैंडल का क्लोजिंग उसकी ओपनिंग के आसपास होता है। So at the end of this candle हमें एक बाइंग प्रेशर देखने को मिलता है और जब ये बाइंग प्रेशर राइट लोकेशन यानी एरिया ऑफ वैल्यू में क्रिएट होता है तो यहाँ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाएगा। इसी के अपोजिट एक कैंडलस्टिक पैटर्न है जिसका नाम है शूटिंग स्टार। ये हैमर के जस्ट अपोजिट है। हैमर डाउन ट्रेंड में बनता है और ये अप ट्रेंड में बनता है। इस कैंडल के बनने के बाद हमें मार्केट में एक गिरावट देखने को मिल सकता है, मतलब मार्केट इस कैंडल के बनने के बाद नीचे आ सकता है। पर हम सिर्फ इस कैंडल के बेस पर ट्रेड नहीं ले सकते। ट्रेड कैसे लेना है आगे हम इसी वीडियो में देखेंगे। नेक्स्ट है मॉर्निंग स्टार। ये तीन कैंडल का एक फॉर्मेशन होता है जो आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार दिखता है। इसमें फर्स्ट कैंडल एक बिग रेड कैंडल होता है, सेकंड कैंडल एक इनडिसीजन कैंडल होता है, ये एक छोटा डोजी टाइप कैंडल होता है, इसका ओपन एंड लो लगभग सेम होता है। और थर्ड कैंडल एक बिग ग्रीन कैंडल होता है। जब ये पैटर्न डाउन ट्रेंड के दौरान एरिया ऑफ वैल्यू में बनता है तो ये इंडिकेट करता है अब मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। इसके पीछे का लॉजिक एकदम सिंपल है। पहले कैंडल तक मार्केट तेजी से नीचे गिर रहा होता है, फिर सेकंड कैंडल में हमें इंडिसीजन देखने को मिलता है, मतलब सेकंड कैंडल के फॉर्मेशन के दौरान ना बायर्स प्राइस को ऊपर ले जा पाए ना सेलर्स प्राइस को नीचे ले जा पाए और मार्केट अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास क्लोज हो गया। फिर थर्ड कैंडल में हमें बायर्स का इंटरेस्ट देखने को मिलता है कि हाँ अब वो प्राइस को ऊपर ले जाना चाहते हैं, इसलिए हमें एक बिग ग्रीन कैंडल देखने को मिलता है। सो बेसिकली ये पैटर्न मार्केट में यूटर्न इंडिकेट करता है। नेक्स्ट पैटर्न इसी के अपोजिट है जो है इवनिंग स्टार। अगर ये पैटर्न अप ट्रेंड के दौरान राइट लोकेशन पर बनता है तो ये हमें इंडिकेट करता है अब प्राइस यहाँ से नीचे जा सकता है। इसमें फर्स्ट कैंडल एक ग्रीन कैंडल होता है, सेकंड कैंडल एक इंडिसीजन कैंडल होता है और थर्ड कैंडल एक बिग रेड कैंडल होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न थे और उन्हें रीड करने का तरीका। वैसे सौ से भी ज़्यादा कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, इनको याद रखने का तरीका और कुछ इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक पैटर्न का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार उन वीडियोस को जरूर देखें।
अब टेक्निकल टूल्स को समझते हैं। तो टेक्निकल टूल बेसिकली आपको एरिया ऑफ वैल्यू को फाइंड करने में हेल्प करता है, जहां आप कैंडलस्टिक की हेल्प से ट्रेड ले सकते हो। टेक्निकल टूल जैसे support resistance, trend line, trend channel etcetera. आइए इनको समझते हैं। पहला है सपोर्ट लेवल। सपोर्ट मतलब वो एरिया जहां से price at least two time reject होकर ऊपर जाता है, फिर उसके बेस पर हम एक जोन क्रिएट करते हैं कुछ इस प्रकार। इसे हम सपोर्ट लेवल या सपोर्ट जोन बोलते हैं। देन जब प्राइस यहाँ वापस आता है तो यहाँ रिवर्सल की एक पॉसिबिलिटी होती है। मतलब हम पास्ट के डेटा को देखकर ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं यहाँ बायर्स अवेलेबल है जो प्राइस को यहाँ से ऊपर पुश कर सकते हैं। पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जस्ट प्राइस यहाँ आया और हमने यहाँ बाय कर लिया, ऐसा नहीं है। यहाँ हमें अपने कैंडलस्टिक के नॉलेज को और कुछ इंडिकेटर्स को कंबाइन करके ट्रेड लेना है। नेक्स्ट है रेजिस्टेंस लेवल। रेजिस्टेंस मतलब वो एरिया जहां से प्राइस एटलीस्ट दो बार रिजेक्ट होकर नीचे आता है। फिर हम यहाँ एक जोन ड्रॉ करते हैं कुछ इस प्रकार। देन प्राइस जब वापस उस लेवल को अप्रोच करता है तो हम यहाँ एक गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पर यहाँ भी हमें ब्लाइंडली कोई ट्रेड नहीं लेना, यहाँ भी हमें अदर फैक्टर्स को कंबाइन करना है। आइए अब एक कॉन्सेप्ट समझते हैं जिसे चेंज इन पोलैरिटी बोलते हैं। जो सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल होता है, जब वो ब्रेक होता है तो सेम सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस का काम कर सकता है या सेम रेजिस्टेंस लेवल सपोर्ट का काम कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए, ये सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है, फिर आगे जाकर यही सपोर्ट लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करता है। नेक्स्ट की पॉइंट देखते हैं। देखिए, सपोर्ट या रेजिस्टेंस कोई लाइन नहीं होता, ये एक जोन होता है कुछ प्राइस पॉइंट का। तो आपके Trading प्लेटफॉर्म में एक टूल होता है रेक्टेंगल बॉक्स, आपको उसकी हेल्प से सिंपली एक जोन क्रिएट करना है। नेक्स्ट है ट्रेंड लाइन। बेसिकली ये एक स्लैंटेड मतलब तिरछा सपोर्ट या रेजिस्टेंस होता है। अप ट्रेंड के दौरान जब हम तीन स्विंग लो को कनेक्ट करते हुए एक स्लैंटेड लाइन ड्रॉ करते हैं कुछ इस प्रकार, तो इसे हम ट्रेंड लाइन बोलते हैं। पास्ट के डेटा के अकॉर्डिंग जब next time price trend line को अप्रोच करेगा तो यहां से अगेन हमें तेजी देखने को मिल सकता है। और डाउन ट्रेंड के दौरान हम तीन स्विंग हाइज को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं और जब प्राइस नेक्स्ट टाइम इसे अप्रोच करता है तो हम यहाँ से एक गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं रिजेक्शन कैंडल के बेस पर। बट अगेन हमें ब्लाइंडली ट्रेड नहीं लेना और just like support and resistance हमें इसे जोन की तरह ट्रीट करना है, ना कि एक सिंगल लाइन की तरह। मतलब जरूरी नहीं प्राइस एग्जैक्टली इसी लाइन पर आकर रुकेगा, प्राइस इसे थोड़ा ब्रेक भी कर सकता है या फिर यहां तक पहुंचने के थोड़ा आगे ही रिवर्स हो सकता है। नेक्स्ट ट्रेंड चैनल। जब सेम डायरेक्शन में हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन मिलते हैं तो इसे हम चैनल बोलते हैं। इसके बेस पर हम बाइंग एंड सेलिंग दोनों कर सकते हैं। तो ये थे टेक्निकल टूल्स, इनका डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन वीडियो को एक बार जरूर देखें।
आइए अब चार्ट पैटर्न्स को समझते हैं। देखिए, बहुत सारे कैंडल्स मिलकर कुछ रिकॉग्नाइज पैटर्न बनाते हैं, जिसे हम चार्ट पैटर्न बोलते हैं, like ascending triangle, descending triangle, flag, double top, triple top और भी बहुत सारे। इनका भी डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार उन वीडियोस को जरूर देखें। इस वीडियो में हम असेंडिंग ट्रायंगल और फ्लैग पैटर्न को कवर करेंगे। पहला है असेंडिंग ट्रायंगल। ये आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखता है। अप ट्रेंड के दौरान market same level of resistance से मल्टीपल टाइम रिजेक्ट होकर नीचे आता है, बट जब मार्केट नीचे आता है तो वो अपने पिछले लो तक नीचे नहीं आता और हायर लो बनाता है, मतलब नेक्स्ट लो प्रीवियस लो से हायर है। इसका मतलब यहाँ सेलर्स धीरे धीरे वीक होते जा रहे हैं और यहाँ बायर्स हायर प्राइस में खरीदने को तैयार है। और जब प्राइस रेजिस्टेंस के पास थोड़ा टाइम स्पेंड करके इसे ब्रेक करता है तो हमें यहाँ एक अच्छा ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिलता है, यहाँ हम बाय कर सकते हैं। इसी के अपोजिट डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न होता है। डाउन ट्रेंड के दौरान price same level of support से मल्टीपल टाइम रिजेक्ट होकर ऊपर आता है, पर जब प्राइस ऊपर आता है तो सेम लेवल तक ऊपर नहीं आ पाता और लोअर हाइज का फॉर्मेशन करता है। इससे हमें पता चलता है यहाँ बायर्स वीक है जो प्राइस को ऊपर नहीं ले जा पा रहे हैं। सो यहाँ जब प्राइस थोड़ा टाइम स्पेंड करने के बाद ब्रेकआउट देता है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं। फ्लैग पैटर्न एक शार्प अप ट्रेंड के बाद मार्केट थोड़ा करेक्ट करता है और इस करेक्शन में हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन मिलते हैं, थोड़ा नीचे की तरफ झुके हुए, तो इसे हम बुलिश फ्लैग पैटर्न बोलते हैं। इस पैटर्न के फॉर्मेशन के बाद जब मार्केट अपर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाय कर सकते हैं। इसी के अपोजिट जब एक शार्प डाउनवर्ड मूव के बाद हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ टिल्ट मिलता है तो इसे हम बेयर फ्लैग बोलते हैं। और जब प्राइस लोअर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो हम इसके ब्रेकआउट पर शॉर्ट ट्रेड लेते हैं। फ्लैग पैटर्न को ट्रेड करने का एक इफेक्टिव तरीका हम आगे इसी वीडियो में देखेंगे, अभी चीजों को बस सिंप्लीफाई वे में समझिए। नेक्स्ट, अब हम टेक्निकल इंडिकेटर्स को समझते हैं। टेक्निकल इंडिकेटर्स एक टूल होता है जो पास्ट डेटा को यूज करके बनता है, जिसमें थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन किया जाता है, बट आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको ये कैलकुलेशन नहीं करना, ये सारे कैलकुलेशन हमारा Trading सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली करता है। टेक्निकल इंडिकेटर का यूज हम एरिया ऑफ वैल्यू को डिफाइन करने के लिए कर सकते हैं और साथ ही साथ एंट्री और एग्जिट के लिए भी कर सकते हैं। बहुत तरह के टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं जिसे आप अपने Trading प्लेटफॉर्म के इंडिकेटर सेक्शन से एक्सेस कर सकते हो। आपको जो भी इंडिकेटर चाहिए बस उसका नाम यहाँ सर्च करिए और सेलेक्ट करिए, वो ऑटोमेटिकली आपके चार्ट में प्लॉट हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को देखेंगे जो है RSI and moving averages. पहले मूविंग एवरेज को देखते हैं। मूविंग एवरेज आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखता है, एक सिंगल लाइन जो प्राइस के साथ मूव कर रहा है। इसका कैलकुलेशन आपको जानने की जरूरत नहीं है, बस इसका काम समझिए। फर्स्ट, ये ट्रेंड फिल्टर का काम करता है, मतलब अगर प्राइस किसी पर्टिकुलर मूविंग एवरेज के ऊपर है, इसका मतलब अभी मार्केट अप ट्रेंड में है, और अगर प्राइस मूविंग एवरेज के नीचे है तो इसका मतलब मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है।
नेक्स्ट, ये हमारे लिए डायनेमिक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है। मतलब जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस होता है वो स्टैटिक होता है, मतलब स्थिर होता है, पर ये प्राइस के साथ मूव करते हुए आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। अप ट्रेंड के दौरान ये हमारे लिए सपोर्ट का काम करता है। यहाँ आप देख सकते हो कैसे मार्केट इस मूविंग एवरेज से रिजेक्ट होकर ऊपर चला जाता है और डाउन ट्रेंड के दौरान ये हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करता है। तो जब प्राइस दो रिजेक्शन के बाद अगेन मूविंग एवरेज के पास आता है तो यहाँ हम कैंडलस्टिक के बेस पर ट्रेड ले सकते हैं। अगेन स्ट्रेटेजी हम इसी वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट इंडिकेटर है आरएसआई। इसका फुल फॉर्म होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। ये आपको चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए आरएसआई दो तरीके से यूज होता है, एक ट्रेडिशनली और एक विद डाइवर्जेंस। तो हम अभी डाइवर्जेंस को कवर करेंगे। अगेन आरएसआई का भी डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। डाइवर्जेंस बिल्कुल सिंपल है। अगर प्राइस के मूवमेंट और इंडिकेटर के मूवमेंट में जब हमें डिफरेंस देखने को मिलता है तो इसे हम डाइवर्जेंस बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ देखिए, प्राइस यहाँ हायर मूव करता है और हायर हाई फॉर्म करता है, बट वहीं at the same time RSI lower high form करता है। मतलब ये एक बेरिश डाइवर्जेंस है। यहाँ इंडिकेटर हमें इंडिकेट करता है प्राइस ऊपर तो गया है पर इसमें स्ट्रेंथ नहीं है और प्राइस अब यहाँ से नीचे आ सकता है। नेक्स्ट यहाँ देखिए, प्राइस यहाँ लोअर लो बनाता है but at the same time RSI यहाँ हायर लो बनाता है। मतलब ये एक बुलिश डाइवर्जेंस है। आरएसआई हमें यहाँ इंडिकेट करता है अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। तो ये था बेसिक ऑफ डाइवर्जेंस। वैसे डाइवर्जेंस बहुत प्रकार के होते हैं, क्लास ए, क्लास बी और सी। इसका भी डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए अब हमने जो कुछ भी सीखा है उसके बेस पे स्ट्रेटेजी कैसे प्लान करना है वो देखते हैं, मतलब ट्रेड कैसे लेना है वो देखते हैं। पहले एक सिंपल Trading स्ट्रेटेजी देखते हैं जिसमें हम मूविंग एवरेज प्लस कैंडलस्टिक को यूज करेंगे। यहाँ देखिए, ये हमारा चार्ट है और चार्ट पर 50 पीरियड ईएमए अप्लाइड है। नेक्स्ट प्राइस यहाँ दो बार ऑलरेडी मूविंग एवरेज के साथ रिएक्ट कर चुका है, मतलब प्राइस इस मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट कर रहा है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस मूविंग एवरेज को अप्रोच करता है। नेक्स्ट यहाँ हमें एक बुलिश हैमर कैंडल मिलता है जो मूविंग एवरेज के साथ रिएक्ट करता है, जिसे हम विक को देखकर पता लगा सकते हैं। सो अगर नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाई कर सकते हैं और स्टॉप लॉस हम हैमर कैंडल के नीचे लगा सकते हैं। अगला चार्ट देखते हैं। यहाँ देखिए, चार्ट पर 50 पीरियड ईएमए अप्लाइड है और ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल है। नेक्स्ट प्राइस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है। नेक्स्ट प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। अब ये सेम रेजिस्टेंस हमारे लिए सपोर्ट का काम कर सकता है। यहाँ देखिए, यहाँ हमारे पास एक स्टैटिक सपोर्ट लेवल है और एक डायनेमिक सपोर्ट लेवल भी है, जो है ये मूविंग एवरेज। मतलब ये एक कॉन्फ्लुएंस एरिया है। यहाँ प्रोबेबिलिटी थोड़ी बढ़ जाती है कि प्राइस यहाँ से रिवर्स हो जाए, पर अगेन हम कैंडल को देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ हमें एक बुलिश हैमर कैंडल देखने को मिलता है। तो यहाँ हमारे पास मल्टीपल सिग्नल्स है जो हमें इंडिकेट करते हैं अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। सो अगर कोई ग्रीन कैंडल इस हैमर कैंडल के हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाई कर सकते हैं।
अगला स्ट्रेटजी देखते हैं, जिसमें हम आरएसआई डाइवर्जेंस को एरिया ऑफ वैल्यू के साथ कंबाइन करेंगे। यहाँ देखिए, ये हमारा रेजिस्टेंस है through this point. Next price वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। देखिए प्राइस यहाँ सेम लेवल तक ऊपर जाता है, बट आरएसआई यहाँ class B bearish divergence show करता है। सो यहाँ ट्रेड कैसे लें? देखिए सिंपली हम यहाँ एक बेरिश कैंडल के बेस पे ट्रेड ले सकते हैं, बट यहाँ एक ट्रेंड लाइन भी फॉर्म हो रहा है। सो अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है तो हम यहाँ सेल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ हमें सपोर्ट लेवल पर एक डबल बॉटम पैटर्न मिलता है विद बुलिश डाइवर्जेंस, मतलब इंडिकेटर हमें इंडिकेट कर रहा है अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। और साथ ही साथ यहाँ हमारे पास सपोर्ट लेवल भी है जहाँ बायर्स एक्टिव होते हैं। तो मल्टीपल फैक्टर्स यहाँ इंडिकेट कर रहा है अब प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। तो जब भी आपको डबल बॉटम मिले तो हमें इसके नेक लाइन मतलब इस पॉइंट के ब्रेक पर ट्रेड लेना है। अब नेक्स्ट प्राइस एक्शन देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास एक सपोर्ट लेवल है। चूंकि प्राइस इस लेवल से मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो जाता है, जो इसे एक पोटेंशियल सपोर्ट लेवल बनाता है। नेक्स्ट प्राइस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है, बट हमें इस ब्रेकआउट पर एंट्री नहीं लेना, क्योंकि इस मूव को देखिए, ये इस लेवल से डायरेक्टली पैराबॉलिक मूव्स के साथ आता है और सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है विदाउट कंसोलिडेशन या रिट्रेसमेंट। सो हमें इस ब्रेकडाउन पर ट्रेड नहीं लेना। नेक्स्ट अब देखिए प्राइस थोड़ा करेक्ट होता है और इस करेक्शन पीरियड के दौरान हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन मिलता है ऊपर की तरफ जाते हुए, मीनिंग यहाँ हमारे पास एक बेरिश फ्लैग पैटर्न है इस ब्रेकडाउन के बाद। अब हमें ब्रेकडाउन को वेट करना है। सो यहाँ आप देख सकते हो एक red candle lower trend line को ब्रेक करता है, बट हमें इमीडिएटली कोई ट्रेड नहीं लेना। अब हमें वॉल्यूम को देखना है। सो यहाँ आप एक चीज़ देखिए, इस शार्प डाउन ट्रेंड मूव के दौरान वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था और इस करेक्शन पीरियड में वॉल्यूम लो था, पर जैसे ही प्राइस यहाँ ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो यहाँ हमें हाई वॉल्यूम देखने को मिलता है। ये हमारे लिए एक कंफर्मेशन है कि पार्टिसिपेंट मार्केट को नीचे ले जाने में इंटरेस्टेड है। सो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं और हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं होगा। बुक के अकॉर्डिंग हमें प्रॉफिट टारगेट इस फ्लैग पोल के जितना रखना है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप यहाँ वन इस टू टू का प्रॉफिट लेकर एग्जिट हो सकते हैं।